नमस्कार, आप देख रहे हैं सीधी बात, मैं हूँ राहूल कमूल व्यापम घोटाले की आग में भारती जन्ता पार्टी जुलस रही है और इस वक्त मेरे खास महमान है पार्टी के उपा ध्यक्ष मत्यपरदेश के प्रभारी मिनेश सहसरुपुती स्वागत है आपका सीधी बात में व्यापम घोटाली की वज़ह से बीजेपी की छवी को बहुत बड़ा जटका लगा रहा है और सब ये जानना चाह रहे हैं कि आखिरकर सीबी आई जांच को मन्जूरी देते देते शिवराज सिंग चौहान हो चुकि आप पार्टी के प्रभारी हैं आप दोनों ने इतना वक्त क्यों लगा दिया मुझे लगता है कि तो ये वरणन करना के पार्टी के कुल मिलाकर चवी को बहुत जवरदस्त जटका लगा है इसका कारण ये है कि सबसे पहले तो लोग कुछ तत्यों को जानते हैं कुछ तत्यों को उजागर करने में हमारी थोड़ी कमी रह गई मैं सिलसिलेवार एक-एक बिंदू बताता हूं कम शब्दों में पहली बात तो ये है कि ये जो पूरा कांड है प्रकरन है इसको उजागर किया है हमारी ही सरकार ने सची बत नहीं है 2009 में सबसे पहले आनंदराई नाम के एक विसल बोर ने शिकायत की उसके हिसाब से तहकीकाट शुरू हुई 2010 में घोटाला हुआ 2011 में घोटाला हुआ 2012 में घोटाला हुआ 2013 में शिवराच सिंग चौहार ने स्पेशल टास्क पोस्त का गठन किया तीन साल व अगर जब उसके एक व्यापकता का स्वरूब ध्यान में आया तब सबसे पहले शिवराच सिंग जी ने उसके तहकीकात के आदेश डिये एक स्केव बनाया और 2009 में जब शिकायत हुई तभी अगर धंकी तहकीकात हो जाती तो 2010-2011 और 2012 में ये स्कैम होटा नहीं आई थी त जब शिवराच सिंग चौहान खुद उस मंतराले की इंचार्ज थे ये ये सरासर गलत है ऐसा कुछ नहीं था जैसे मैंने कहा कि प्रकरण तो कौपी के प्रकरण हर रोज कितने होते हैं आपको पता हैं कितनी बार क्यूश्यन पेपर लीक होता है हम सब को पता है बार बार में निकल के आया कि जो शुरुवाती डॉक्टरों की पोस्मॉटम है वो पोस्मॉटम रिपोर्ट साहसर बुद्धी साहब ये कह रही है कि उसकी गला घोट के मौत हुई क्योंके ऑक्सिजन सप्लाई की कमी थी और आप इसके बावजूद बार बार जुट बोलते हैं उसके आड़े में तिन साल पहले और उसी मौत की रात को पोस्मॉटम में लिखा हुआ है कि गला गोट के दुद उसकी मौत हुई उसके बाद से ये पाखंड रचा गया ये बताया लोगों को कि ये मौत नहीं स्विसाइड है ये तो आपकी सरकार आपकी स्पेशल टास्प जूट बोल रही है तो उसकी शिकायत आपने साइटी और माननी उच्चन आयले से करनी चाहिए सरकार का स्पेशल टास्पोर पर कोई नियंत्रेंड नहीं है ये बात आपको पता होनी चाहिए मध्यपरदेश की पुलिस करती है मध्यपरदेश के ग्रहमंत्रालि को ग्रहमंत्रालि रेपोर्देश के चीफ मिनिस्टर को आपको लगता है जनता इतनी ना समझें की उनको संझतंभी नहीं आ रहा कि मौत सुइशाइड कैसे बन जाती है जब भी आप जनता को बताते हैं और कहते कि एक भी मौत मर्डर नहीं थी देखिए आपको इसका सिंसिरेवार जवाब दिया जा सकता है इसमें मैं दे रहा हूं विल्कुल नहीं है यह जूट विल्कुल नहीं है किसी एक विशिष्ट एक प्रकरण को लेकर आप बात का वतंगर ब जानकारी है और हमारी जो तथ्य है उसके अनुसार जो काम चल रहा है वो सही काम है अगर आपके पास नहीं जानकारी नहीं है यह शुरुवाती पोस्टम रिपोर्ट है उस डॉक्टर से बातचीत हुई डॉक्टर ने लिखित में अपने हस्ताक्षर के साथ कहा है यह नहीं हुआ जब कि पोस्टम रिपोर्ट खुद कह रही है कि मर्डर यह तथ्य जो है जैसे नहीं यह तथ्य है इन बातों को पहले नहीं कैसा हो सकती है इसको किसी ने दवोचने की कोशिश्ट की नहीं है आपके बेस्पूलिस ऑफिसर है हमारा एक खोजी पत्रकार उन सब पहावी है दिखे मैं कोई मध्यप्रदेश सरकार के अंदर काम नहीं कर रहा हूं यहां तो केवल एक इस प्रकरण का यह एक प्रशासनिक विफलता का प्रकरण है इसमें कोई संदे नहीं और जब इसको ध्यान में लाया गया तब इसकी खोजबीन करने की दुर्ष्टी से एक दम बहुत ही प्रामारीक अधिकारी की अध्यक्षिता में उसके प्रमुक खत्व में स्टी अफ को बनाया गया एसाइटी को बना गया सुप्रीम कोर्ड के पास पूरा सोपा गया तो हमारे इरादों पर शक करने की कोई आवशक्ता है इसा को पारण नहीं है मद्यवर्देश में ही शेहला महसूद की मौत होती है फॉरन मुख्यमंतरी कहते हैं कि यह केस को सीबिया को सामतिया जाए यहां पर 46 व्यापम से जुड़ी मौत होती हैं जब तक सुप्रीम कोट में यह साफ संकेत नहीं मिलते कि अगर आप ने इसको ट्रांसफर नहीं किया सुप्रीम कोट आपकी खाट खड़ी कर देगा तब तक बीजेपी टस से मस नहीं होती है आपके मुख्यमंतरी उसको ट्रांसफर करने को तयार नहीं अतलब क्या निकाला जाए आपको यह पता है बिल्कुल पता है कि नवंबर में 5 नवंबर 2014 को CBI के पास यह सारा प्रकरन ले जाने के लिए श्रीमान दिग्विजय सिंग ने आर्जी की थी जिसको हाइकोर्ट ने पूरी तरीके से नकार दिया हाइकोर्ट इसमें कोई संदर बनी है अभी आप जनता को फिर से गुम्रा करें आपको मुख्यमंतरी जी ने इसका जवाब दिया है कि जब जनता में इस तरीके का गुम्राह करने की या उनके अंदर संदे निर्मान करने की कोशिश की जा रही है चुकि हमारा दामन साफ है हमने प्रो एक्टिवली हाइकोर्ट को लिखा है निर्ने हमने नहीं किया है हमने हाइकोर्ट को लिखा है जो हमारे काम के चोखट में आता है कि we can request the high court we cannot order the inquiry अभी CBI भी हमारे आप कहे सकते है कि यह वही पर आपकी भी सरकार है तो संदेज इसको लगाने का ही काम करना है उसको कौन रोक पाएगा मगर हमारा दामन साफ है हमारी नियत सच है और हम किसी भी तरीके के सच से कोई मुकरने की आवश्यक्ता नहीं हमें जो भी सच होगा दूद का दूद पानी का पानी साफ है उमा भारती कहती हैं कि उनकी जान को खत्रा है उमा भारती कहती हैं कि उनसे जुड़े लोगों की जान को खत्रा है वो यहां तक कहती हैं कि मद्यपरदेश में रहते वक्त उन्हें डर लगता है या आपकी पार्टी की वरिशनेता है मद्यपरदेश की पूर मुक्यमंत्री और के ंद्रे सरकार में जलसंसादन मंत्री है और उने मद्यपर्देश जाने में ड़र लगता है किस तरह की बात है सब 10. की वरिष्ट नेत्री है अर उनका K कुछ एक आकलन होगा हम उस पर टिपणीन करते हमारेम की NETाओं के बयानों पर हम टिपणी तो मजबूरी रहही होगी कॉपी नहीं मेरे साथatos dolore नेका है वर वकात कर रही है तो आप就到 ही के भीदार से बाटा जो आपके जवाब है नित आतने करता हुगा कि गर के आंदर की बात है हाँ पीडिया कि संब्मक्रिण इस helmet लिए बारबार सा रे चुनाओं में हम सफल हो रहे लुद्ए ऐडरा को चुनाव सिना जोड़के देखिए है मोहन सिंग भी है कहते थे कि टेलेकॉम घोटाले का जवाब जनता ने 2009 के चुनाव में दे दिया घोटाले को आप चुनाव के नतीजे से जोड़के ना देखें हम घोटालों को नहीं हम जनता के विश्वास को जोड़कर देखें सर आएक मंतरी आपका जेल में है कि मंतरी के पीएस पर आरोप है कि दोसों लोगों की उसने भर्दी करा है अपनी बेटी की बर्दी करा है अरे सर चार्टशेट हो चुका है, आरोप क्या, अब ही की STF लोसको चार्टशेट करेंगे, सर चार्टशेट किया है उसको, पुलीस ने चार्टशेट किया है, और फिर भी उसको अगरिम जमानत लोवर कोर्ट से मिल जाती है, वो जेल भी नहीं जाता, इस तरह की तो VVIP ट् मंत्री से नहीं लेंगे हमसे लेंगे यही वो पार्टी है जो 26 माई को कह रही थी कि हम पाक साफ हैं एक भी आरोब साल भर में हमारे ऊपर नहीं है अब पिछले सात हफते में वसंदरा राजय पर आरोप सुश्मा स्वराज पर आरोप सृर्ती इरानी पर आरोप पंकजा मुंडे पर आरोप और अब व्यापम की आग क्या हो रहा है क्या बीजेपी के बुरुदिन चुरू हो गए 26 माई को प्रधान मंत्री ने दावा किया कि बीजेपी की सरकार का एक बड़ा काम ये था कि एक साल में कोई भी घोटा लानी हो सुष्मा स्वराज पर ललित मोधी की मदद करने का आरोप लगा वसुंद्रा राजे पर ललित मोधी से डूबियस बिजनस डीलिंग्स का आरोप लगा शिवरा चिंग चोहान व्यापम की आग में जुलस रहें स्मिती रानी की फेक डिगरी का माला और पंकजा मुंडे पर गलत कॉंट्राक्ट देने का मामला सर पांच-पांच घोटाले साथ हफते की भीतर देखिए ये कोई घोटाले और स्कैम इस तरीके के शब्दों का प्रयोक करने से वो घोटाले नहीं होते इन सारे विश्यों में उन सम्मंदित विभागों ने मंत्रियों ने और पार्टी के प्रवक्ताओं ने जो भूमी का रखनी चाहिए वो रखी है जनता उसके प्रती कोई मतलब वो संदेह का और स्कैम का और बहुत बड़ा कोई कांड है ऐसा वातावर निर्मियान करने का एक प्रयास एक कोशिश मीडिया के माध्यमों से कुछ वर्गों के द्वारा जरूर हो रही है क्योंकि देखा नहीं जाता लोगों को भी यह समझ में नहीं आता कि एक साल हुआ कुछ भी नहीं हुआ 425 करोण रुपए के घोटाले का आरोप ललित बोधी पर है एक साल में वापस लाने के लिए आप तक रत्ति में करते है अब हो रही है जब मीडिया ने इसको उजागर किया तब तक आपने क्या किया एक साल खोद जो भी एडि के हर कोई गतिविधी कोई प्रकाश में कि लिए अगर को लगेगा कि मोदी में लेते हैं। दिली का चुनाव भी हमने गंबीरता से लेंगे और उसके लिए पूरा संगटन सन्नद्द है हमने रणनीती बनाई है हमारी मित्र दल हमारे साथ है और जैसे अभी विरान परिशत के चुनाव में आपने देखा होगा कि जनता भी हमारे साथ है और बिहार में इंडिये की सरक अपनी बातों को पार्टी के अंदर लोक सभा में कई बार उजागर किया है जब कभी किसी ने मान लीजिए कुछ बाते जो कहनी नहीं चाहिए कही थी उनको जो भी संदेशा देना था वह उन्होंने दिया है राजनात सिंग कहते हैं कि ये बीजेपी की सरकार है कॉंग्रेस की नहीं घोटाला हुआ तब भी हमारा कुई नेता इस्तिफानी देगा क्या बात हुई है कि केवल मीडिया बाजी और आरोब बाजी मीडिया ट्राइल बाई मीडिया करने से हम हिचकी चाहट में आने वाले न क्या होती थी अब जब कॉंग्रेस वही हमला आप पर कर रहा है तब आपको ट्राइल बाई मीडिया नजर आ रहा है कि उस समय वो न्याया लेने में केस बहुत बाद में गया केस आपने तो अशोक चवन का इस्तिफा उस दिन मांग लिया जिस दिन मीडिया में खबर निकल मांगा इसका मतलब बहुत बड़ा ऐसान किया ऐसा थोड़ा ही होता है काफी सारी चीजे होती है और हम ऐसे बुझ दिल नहीं है कि कोई एकदम से टैक पत्र को मांगे तो एकदम से टैक पत्र दे क्योंकि हमारा अपना भी रेकॉर्ड है हमारे अपनी भी तहकिकात की पद् प्रावानिक्ता से और पूरी निष्ठा से कर रहे हैं इसलिए जनता को भी आप पता है देखिए राहुल जी मैं आपको एक बात बताओं मीडिया में मैं भी था और मीडिया में हमारे कई में आपको बताता हूं मीडिया को स्थख्रिया कम होना पड़ता है जब तीन साल पहले कि पोस्टमाटम की रिपोर्ट मुर्डर से स्वीसाइड बने जाती ही है जब तीन साल तक सरकार बार-बार हर मन्ज पर आ एक पर कहते हैं कि एक बी व्याप्नosse जुड़ी shadow की केस नहीं ह आप लोगों के रहती तो अब तक आपने यह नहीं किया होता है यह आपको हकिगत पता है कि नवंबर महिने में इसी तरीके की आरजी को खारीज कर दिया था आप लिए विने सहसर बुद्धी साब आपने अपनी बाते हमाई दर्शकों के सामने रखी मैं और नहीं कहूंगा दर्शकों बर छोड़ते हैं कि वो बातों का क्या मतलब निकालते हैं आपने हमें वक्त दिया इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद तो यह थी विने www.archtak.in slash cdbad तो अगले सब्ता एक बार फिर से मुलाकात होगी तब तक के लिए देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए आज तक